सलाम अलेकुम देखें जनाल साइमा जाहिद अपनी गार्डन में हाजिर हैं और बारिश आज तेज बारिश की खबर है और यह मैं आपको दिखाऊं यह देखें एक यह तुरही भी बड़ी होने लगी है एक यह दूसरी तुरही है जो बड़ी हो रही है यहाँ पर छोटा सा करेला है वह उस तरह तोड़ी बड़ी तुरही है और भी मैं आपको दिखाती जाओं जब इस टाइप के करेले निकलते हैं मुझे बड़ी खुशी होती है यह देखें एक यह करेले का फूल है इसका भी बड़ी पोलीनेशन कर देते हैं यह देखें यह सिंपल तरीका है लेकिन मैं फिर भी एहतियातन कर देती हूं कि हैंड पोलीनेशन हो जाएगा तो यह फ्रूट बड़ा हो जाएगा और यह देखें यह जालरी करेले कराता है जो लंबा बहुत जादा लंबा होता यह देखें और यह वही बेले जिनकी मैंने टिप तोड़ी थी कुछ बक्ले आय तोकाफी बड़े हो रहे हैं कद्वम पोलीनेशन किया यह चार तरह दो गोल ऊजर अधी यह अब पढ़िए है करेले तो काफी निकल रहे है और यह एक रहा pourrait लगिए जिसकी साही नियुक्तिया तो ऑर यह देखें आज काह भी आगया हमारे गार्डन में यह तत देखना ऐगए किसमी से बड़ी और गौई धव आ घी और बादल कि मेल आरे हैं तुटे लु प्रुट। में ये लोबिया की फ्लियां बड़ी चल रही हैं और तकिरीबन काफी अच्छी चल रही है ककडी देखें यह चार दिल की ने से बड़ रहे हैं इनकी तस्वीर भी तो खीज़ो और यहां तुरहियां लग रही हैं यह अंगूर की बेल है और यह मॉम्निंग गुलोरियां देखाओं आपको यह बिल्कुल अलग होते हैं इनका मैं ख्याल है हमें पॉली नेंशान नहीं करना पड़ता है किस तरह पॉली नेशान होता है मुझे देखें बीडिक कडर क्लीनск कोदे हमारे देखें अब यह ग्रीन हो गए पहले इस तरह के थे और अब इसे ग्रीन हो गए इनका सेंटर चेक करें आप किस कदर का खुब्सुरा देवस्ट हाँ उसे हाथ नहीं लगा वह पड़े होएंगे जब पकेंगे तब खाएंगे हाँ वह भी छोड़ दो आजाओ प और ये लोग्या की परियां है ये खीरे की मिल बड़ी हो रही है यहां पर भी लोग्या है यह सिंडे है उस तरह हैं यह लोक खुराब वगए तो फिर फथह में लंफड़ी हो जाए यह यह देखें जब बड़ी होने लगती तो इस जल्दी बढ़ने लगती इसका पॉलिनेशन हो गया तो यह जल्दी बढ़ी लेकिन इसमें न एक मच्छा टाइप पीड़ें यह रहे जो फुरूट को भी नुक्सान कर रहे हैं इनका इस्प्रे करना है मुझे आज इंशालला इस्प्रे करूंगी में इनका और यह खीरे की बेल आप देख सकते हैं यह इदर से निकल रही है और फस्किलास सही चल रही है यह ककड़ी की लगाई थी यह लोकी की है और यह देखें सलास पक्ते का टावर चेक करें आप फूल अब इनमें यहां जाकर आएगा और यह लाल मुली के कुछ मैंने छोड़ दिये थे के ता और इस तरफ यह मैंने थोड़े से इनमें पोदे लगाए थे यह इनमें देखे फूल आ गाई है माशाला फूल खिल रहे हैं और यह नीचे शकरकंदी की बेले हैं जो सही चल रही है उस तरफ मेंट है और यह मेरे कमल के पोदे इनमें कुछ पत्ते यलो हो रहा है अब यह यलो क्यों हो रहे हैं मुझे पता नहीं अभी तक मैंने इनको मटी नहीं दिये असल में मुझे इनको मटी देनी है अब मैं क्या करूं यह देखें यह रूट्स इनकी अलग-अलग तरीकों से निकल रही है यह देखें मुझे समझनी आ रही कि कैसे निकल रही है यह देखे अब मुझे इनको मट्टी लाजमन देनी है अब मुझे टब लाना पड़ेगा जिसमें मैं इनको मिट्टी दूँ कुछ में ये देखें फंगास टाइप लग रहा है ये लगना नहीं चाहिए इस तरीके से ये देखें ये मैं तफसीली तो जब ये इसमें छोटे-छोटे कि मुझे लाइक करें सब्सक्राइब करें कि ये मेरे बड़े खुश्चूरत पोदें उपर ये मनी प्लांट हमारी जा रही है माशाला है और इस तरफ ही वैसे साय का है लेकिन यह भी तो चल रहा है यहां पर और यह स्वाजने की फली के ये चिली के हैं ये स्टार पूल है यहां जादा चिली बैंगन और यह सब ककड़ी के पोदें फिर ये बैंगन का पोदा है पिली मुझे लाइक करें सब्सक्राइब करें दिल चाहे तो शेयर भी करें